हेलो फ्रेंज मैं हर्कीप सिंग फ्रॉम गति ग्रोपफ क्लासेज आप सभी का स्वागत करता हूं गाइज आज का जो हमारा टापिक है वो है हमारा modern school of art जो के आज lecture 3 हम जो है वो शुरू करने जा रहे हैं जिसमें क्या है कि हम आज graphic prints के बारे में पढ़ेंगे तो यह आपको ध्यान रखना है कि यह है graphic prints paintings के बारे में हम already बात कर चुके हैं जो के हमारी पिछली वीडियो था lecture 2 था लेकिन इसमें graphic print के बारे में बात करते हैं तो शुरू करते हैं पहले देखते हैं इसमें कौन-कौन से topics जो हैं वो हम cover करेंगे सबसे पहले तो देखो हमारे पास चार जो है हमारे graphic prints जो आपके इस वक्त सलेबस में हैं लेकिन एक और है जो वर्फूल जो के अभी आपके सलेबस से card दिया गया है due to covid तो अभी देखते हैं कि children देवी, off walls, man, woman and tree and साथी में हम जो है वो वर्फूल ये पांचों के पांचों के बारे में हम बात करेंगे तो यहां से शुरू करते हैं और children सबसे पहले देखेंगे कि children का जो artist है वो कौन है that is Somnath 4 और साथी में इसका period जो है that is 1955 से लेके 70-80 में जो है ये print बढ़ किया गया था medium इसका जो है वो है etching and equidating है ना इसको बोलते हैं हम courtesy national medium obvious सी बात है modern art New Delhi अगर हम अभी बात करें तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना ह यह print है ना कि यह किसी भी तरह का painting नहीं है तो आपको यह ज्यान बिल्कुल रखना है तो कभी भी इसमें उलचिएगा मत यह है प्रिंट जैसे कि आप rubber की stamp होती है ना जैसे stamp लेते हैं ना हम stamp लगाते जाते हैं ink लगाते हैं stamp लगाते हैं उसी तरीके के यह print ठीक है न यह को बिल्कुल ज्यान रखना है ठीक है तो अभी शुरू करते हैं बेना कोई टाइम वेस्ट किये जैसे कि सब्जेक्ट मेंटर की बात करें तो यहां पर क्या है एक एक इमोशनल रिस्पोंस जो है वो दिखाया गया है जैसे कि जह पूर लोग हैं टेपराइब लोग हैं वो दिखाये गए यहां पर और उनकी प्राप्लम कि क्या है खत्म होग तो अभी यह black and white जो है यह बनाई गई है figurative work हम इसमें सारा का सारा देख सकते हैं और इसने जो है वो innocent poor लोगों के बारे में पूरी की पूरी जो बात है वो की गई है और यह composition है जिसमें के 5 figures जैसे की 1, 2, 3, 4 and 5 यह 5 figures जो है वो इसमें बनाई गई है और लेकिन क्या है कि they all are the victims of the starvation वो मतलब भूक के मारे तड़ पर रहे हैं वो सभी ठीक है ना बच्चे जो है वो बहुत पतले-पतले दिखाए गए हैं उनके stomachs जो है वो बाहर निकले हुए है या फिर अंदर गुसे हुए है ना वो दिखाई दे रहे हैं हमें साथ में उनकी जो rib cages है वो दे रहे हैं तो मतलब दिख रहा है कि भई वो काफी देर से जो है वो ना भूके हैं उनके heads जो है वो like skulls की तरह है बोनी faces लग रहे हैं काफी limbs जो है उनके जो face के जो limbs है वो भी अजीब से दिखाई दे रहे हैं आइस जो है वो बिलकुल white horrifying है लो उसकी तरह दिखाई दे ही है उनकी जो एक mother है यह इसकी mother है इन दोनों बच्चों की ठीक है ना जो इनकी mother है वो इनके पीछे खड़ी है लेकिन उसके फिर भी वहाँ पे protective hands मतलब उसने अपने hands हो है वो उनके कंदों पे रखे हुए हैं बच्चों के shoulder पे अगर हम foreground में बात करें तो वहाँ पे semi-d जो child है वो खड़ा है जिसने के necklace पहना हुआ है ठीक है यह necklace है ठीक है ना यह necklace पहना हुआ है और जो सबसे tallest figure है जैसे कि यह वाली है जो एक ghost की तरह लग रही है ऐसी लग रही है जैसे को बूत खड़ा हुए ना वो उसने अपने head पे जो है वो दोनों के दोनों अपने tones की बात करें तो इसको cubist style में geometrical patterns जैसे कि यह देखो यहां पे जो है इस तरीके से geometrical patterns जो है वो इन में divide किया गया है आप पूरी की पूरी वो बहुत ही ज़्यादा influence है किस चीज से 1943 में जो Bengal में famine आया अकाल पढ़ गया वहाँ पे शोका पढ़ गया है ना उस चीजों से काफी ज़्यादा प्रभावित है वो subject matter पे काफी ज़्यादा इनोंने जो है वो काम किया है और उनके जो जितने भी subject है ना वो मतलब जिसको society ने neglect कर दिया है poor लोग है जिनकी problems अभी खतम नहीं होने से आ रही है ठीक है ना तो एक symbolic abstraction यहाँ पे उन्होंने art के जरीए मतलब उन लोगों की problem जो है उनकी तरफ हमारा ध्यान देने की वो society को यह कहा गया है कि भई अपना साथ साथ इसके उपर भी ध्यान दो कि यह है इसका time period जो है that is 1965 से लेके 6780 का time period है medium इसका etching है courtesy National Gallery of Art New Delhi जो है वो इसका courtesy है ठीक है यह आपको बिल्कुल ध्यान रखना है और इसके बारे में अभी बात करते हैं जैसे कि अगर हम subject matter के बारे में देखें तो etching जो एक print है मतलब देवी as a power of worship है न ओवियसी बात है कोई अभी देवी है चाहे वो डुर्गा मा है चाहे कोई भी मा है काली मा है ठीक है न सरस्वती मा है कोई भी मा है उनकी पुजा अपनी मा है तभी भी पुजा ठीक है न ओवियसी बात है they are as the power of worship है hidden power एक कुंडलीनी क्या होता है यह आपको द्यान रखना चाहिए कि जो सांप ह फिजिकल एनरजी अगर हम एकॉर्डिंग टू योगा उपनिश्यत देखें तो कुंडलीनी जैसे बनी होती है गूमी होती है उस तरीके से या फिर एक सर्पेंट है जो के कभी भी जा सकता है ऐसा लग रहा है तो डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं कंपोजिशन जो है वो कि Agrическихार हुँ छूए गस्षेज लें टोखन पे जो हमें हैं वो चीजी अलग लग लग ये एक अन्य ये Dre wraps निगाई होई है तो दो अलग लग रेकम एंब यह वो बनाये गए हैं जैसे कि एक कॉइलिंग करें मतलब यह näm शुये इतार है बनी हुई है वह चीज मतलब एक प सरापन्टेज़ फॉर्म है वह दिखाया गया, जैसे कि इक सांप ने कुंडली हुई हो, तो अपर अक्ल अगर बात करें तो यहां पर अपर अक्टेंगल जो है इसमें क्या है एक बोल्ड फेस जो है वो बनाया गया है जो कि इसके सेंटर में है और लोर में देखे तो यहां पे दो चोटे-चोटे सर्कल्स आपको जो है वो दिखाई देंगे जिन में एक में human figure है ठीक है ना और जो है या फिर motive है फोकार्ट की motive है हमें दिखाई दे रहे हैं अगर हम forehead की बार करें forehead और यह forehead है तो इसमें क्या है एक vermilion कलर इसको हम बोलते है vermilion कलर की कहना यह आपको ध्यान रखना है तो मतलब एक red बिंदी हमें दिखाई दे रही है जो के बहुत ही attractive है पूरी के पूरी जो print है उसका जो center of attraction है वो बिंदी बना रखी है तो wide open eyes जो है हमें वो काफी कुली eyes जो है वो दिखाई दे रहे हैं अगर हम tones देखे तो वहां पे sap green color जो है वो काफी खोड़ा बहुत use किया गया है decorative pendants यह वाले sap green color है ना यह दोनों के दोनों आप यहां पर देख भी सकते हो बहुत ध्यान से कि यहां पर जो है वो जोती भट यहां पर लिखा हुआ है यहां पर कुंडलीनी लिखा हुआ है यहां पर pseudo लिखा हुआ है तांतरिक लिखा हुआ है ठीक है ना यह चीज़े जो पूरो तंत्रिक कुंडलीनी जो है वो चीजे लिखी होई हैं मतलब कही ना कहीं ये पूरी की पूरी जो सब्जेक्ट मेटर है वो खुदी डिस्क्राइब कर दे रहे हैं ठीक है ना तो डीप लीनियर एचिंग जो है मतलब काफी ज़्यादा डीप जो एचिंग है वो की गई ओवियस सी बात है एक सर्पंटाइन फर्म दिखाया गया है तो एक साथ में ना यह फ्लार्ज जो चीख पर बनाए गए है यह दोनों के डोनों यह एक जो जोती जी है जो उनका एक स्टाइलेजेशन बन जाता है कि गौड़्डश के फेस है तो ओव्य सी बात है वहां पर जूरू बनाएंगे है ना ये एक तांतरा अगर हम बात करें ना तांतरिक फिलोसपी के उपर जो है ये काम किया गया है ठीक है ना ये आपको बिलकुल ध्यान रखना है कि जो के एक शिवा जो है ना शिव वो उनके ओवेसी बात है वो बहुत ही शक्तिशाली है तो भट की जी का जो ये काम जो उन्होंने किया हुआ है उसको हम पोपार्ट में भी लेते हैं ठीक है ना तो उन्होंने एक परस्तल लेंग्विज ओ सिंबल्स जो है वो इंडिन कल्चर को दिखाने के लिए यूज किये साथ ही में यहां पे पीकॉक, पार्ट, लोटस, स्टालिजेशन, इंडिन गॉड, गॉड़ेसेज जो उनके बाकी के जो काम है न उनके जो बाकी के काम और देवी नहीं मतलब बाकी के जो काम है उनमें थी हम इन मोटिफ को उन्होंने काफी ज्यादा यूज किया है अगर ह या Fine Art Craft Society New Delhi में यह अब पड़ा है यह आपको बिल्कुल ध्यान रखना है यह वाल्स के उपर जो आप सिंबल देख रहे हो यह गुडिया बनी हुई है यहां पर भी दो बच्चे बह दिखाई दे रहे हैं यहां पर कुछ मोटिफ हमें जो दिखाई दे रहे हैं मतलब जैसे बात है एक work is a journey of artist मतलब जो उनकी बच्चपन की जो journey है obvious ही बात है उन्होंने इस चीज को जो है वो काफी ज्यादा जो डेपिक्ट किया है अनुपरम सूच जी ने है तो subject जो है वो unconsciously जो उनके time period के साथ जो है वो कतम भी हो चुका है और लेकिन फिर भी वो उसको दुबा बनाने की कोशिश कर रहे है तो उन्होंने इंटरपेट किया यहां पर एक poverty को loneliness को है जो आम हमारे देश में देखने के लिए मिलता है हावर जो artist जो है वो अपनी personal moments जो है वो उनको describe कर रहे है horizontal artwork है यह आपको बिल्कुल clear ही है यहां पर ठीक है और इसको lithograph में बनाया गया आपको यह याद रखना है पीछे हमने coating देखा हमने etching देखा हमने यहां पर अभी lithograph की बात कर रहे है ठीक है ना lithograph जो है वो obviously बात है पत्थर पर होता है यह आपको बिल्कुल ध्यान रखना है चाहिए litho means stone मतलब यह पत्थर पर होता है बाकी का जो हमने etching देखा है वो जो है वो उस पर होता है अपना zinc plate के ओपर ठीक है यह आपको ध्यान रखना है तो artist जो अनुपम सूध है वो इसको भी etching को दिखा रहे है एन experience उन्होंने जो है अपना show किया है जैसे कि उन्होंने अपना पूरे का पूरा जो time period है childhood कैसे spend किया है background में हम देख सकते हैं जैस जैसे किया है वो उन्होंने convert किया अपनी memories को अपनी जो याद है उनकी बच्पन की जो stories है उस चीज़ को solid real images में convert कर लिया है तो wall drawings में देखते हैं हम यहाँ पर जो little girl है शायद वो उन्होंने अपने आपको भी दिखाया गया हो यहाँ पर उन्होंने अपने आपको दिखा इस दिखाई है अपनी अपने बच्पन का जो time period है उसको दिखाया है जो कि अभी तकरीबन गायब हो चुका है तो प्रिंटर एच्ड इंग ब्राउन कलर हम ब्राउन कलर जो है वो color scheme की बात करें तो ब्राउन कलर में इस print को दिखाया गया है तेके न और line drawings जो है वो white color में की गई है एक poor faceless lady बनाई गई है आप एक ध्यान रखना बहुत सारे artist हैं जो face नहीं बनाते उसका कारण क्या है वो आपको चाहते हैं कि भई जो viewer है जो उसको देख रहे है वो अपने आपको बहां पर imagine कर सके अगर आप उसको face देदोगे तो obvious ही बात है वो जो face है वो कहीं भी आप उसको resemble करोगे या कुछ करोगे तो है ना मतलब उस particular इंसान के बारे में सोचोगे लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है कि artist साते हैं कि वो किसी particular के बारे में मत सोचे हर एक बंदा जो है हर एक subject matter को अपने पंद से सोचे है ना तो एक poor lady जो दिखाई गई है उन्दा foreground अग वो realism दिखाना चाहते है है कोई beauty या glamour यहां पर कुछ भी उन्होंने नहीं दिखाया है ना तो वो उन्होंने अपने emotions जो है ना उसको visual detail में लेकिया है तो अगर हम देखें तो उनके जो जितने भी ज़्यादा works है ना उनमें हम सभी में देखेंगे कि physical reality of humans object और उन्होंने represent किया है उसको mask के द्वारा, texture के द्वारा, volume के द्वारा, forms के द्वारा, इन चीजों से जो है वो उन्होंने show किया है अगर हम देखें तो shades और shadows जो है वो print के बहुत ही अच्छे जो है वो हमें यहां पे दिखाई दे रहे हैं अनुपरम सूच जी ने hidden face of the society जो मतलब उसको लोग दबाते हैं ना उस चीज़ को बहुत ही बाहर निकाल के दिखाया है कि भही हमारी society में ऐसा भी जो है वो time period है या ऐसे भी लोग हैं जो बहुत ही problems में रहते हैं, woman की depreciation को, deprivation को दिखाया है, उन्होंने exploitation को दिखाया है, faceless figure मतलब woman represent her vulnerability and emptiness and continuous endless time के आने वाले किसी भी time म जो woman है, उसकी जो problems है, वो खतम नहीं होने वाली, वो बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, तो ये एक फुरा thoughtful जो है, एक work है, और साथी में ये deep monochrome है, monochrome मतलब एक ही color में जो है, वो सारे का सारा काम जो है, वो किया गया है, ये आपको बिल्कुर ज्यान रखना है आगे हमारे पास जो हमारा इसका जो last print है, जो कि आपके syllabus में है, ठीक है न, जो आपके 2021 में जो आपके paper होंगे, तो उस syllabus में जो है, man, woman and tree, अनुपम सूर जी ने जो है, वो बनाया है, ठीक है न, अच्छा, तो यहाँ पे जो है, वो हम साथ ही में, यहाँ पे देखेंगे, किस तरीके के, ओ, सॉरी, जो है यह अनुपम सूर जी ने नहीं बनाया, this is made by के लक्षमा गौड, ठीक है, सॉरी, यह थोड़ा सा misprint हो गया, कोई बात नहीं, तो अभी जो है, यह इसको के लक्षमा गौड जी ने जो है, वो बनाया है, यह आपको बिलकुल दियान में रख है, उसमें को ही यहां पर दिखाया गया है, आंधरा विलेज की एक वहां का मतलब, जो रस्टिक वर्जन है, मतलब, आपको यहां पर लग रहा हो ना है, जैसे जंग सा लगा हुआ है, मतलब, man, woman and tree, उसको डिपक्ट किया गया है, description की बात करते हैं, वह सी बात है, यह वर् दिखाई दे रहा है, ठीक है न, और background में अगर हम देखें, तो वहां पर बहुत सारी branches जो है, वो पूरा बिल्कुल उपर जाके बनाए गई गई है, ताके जो पूरी की पूरी composition है, उसको balance किया जा सके, ठीक है न, full ground में हम देख सकते हैं, कि right side में एक woman, जो है, वो एक जहां पे यह man बैठा है, तो यह flowers का जो है, वो उनको थोड़ा सा difference उनमें दिखाई दे रहा है, यह simple villages, जो कि South India के village में रहते हैं, तो एक flowering plants जो shrubs हैं, वो उनको separate कर रहे हैं दोनों को, तो treatment अगर हम देखें, तो leaves हर एक न, हमें यहां पे अकेला-केला देखो, detail जो है, पूरी की पूरी हमें दिखाई दे रही है, ठीक है, न, color scheme की बात करें, तो light blue या green colors जो हैं, वो इसमें use किये गए हैं, जिसमें के पूरे के पूरे print को बहुत ही जादा impressive और expressive जो है, वो बना दिया है, तो यहां पे हम blue और green colors के जो patches हैं, वो देख सकते हैं branches के उपर, तो it human के साथ, जो harmony है, उन दोनों चीजों को यहां पे depict किया गया है, ठीक है, तो artist जो है, वो अपने आपको बहुत ही unself conscious हैं, जो मतलब, वो relaxed atmosphere, village life का, जो उसको दिखाना चाहते हैं, ठीक है, यहां पे physical attraction दिखाया गया है, man and woman के बीच में, obvious ही बात है, तो expression of villages, मतलब बलकुल के भई, जो एक village life होती है, जो nature के साथ पुरी absorption हुई हुई है, उस चीज को जो है, यहां पे depict किया गया है, अच्छा अगला जो एक print है, वो अभी फिलहाल तो आपके syllabus में नहीं है, लेकिन जो आगे के syllabus आएंगे, उसमें जरूर होगा, जैसे कि world pool जो है, वो Krishna Rader जी, जो ह है, उन्होंने बनाया है, तो period इसका जो हम देखते है, 1955 से लेके 70 का time period है, medium इसका obvious सी बात है, etching है, OTCS की National Gallery of Modern Art, New Delhi है, अगर हम इसकी अभी जो depiction है, उसकी बात करते हैं, तो world pool एक, बिल्कुल abstract art है, जिसमें क्या है, organic forms दिखाई गई है, ठीक है ना, tones जो है, वो बिल्कु एक endless mystery है, जैसे कि कभी भी इसको solving नहीं किया जा सकता, कि भई क्या चीज है, क्या नहीं है, है ना, obvious सी बात है, कुछ waves को यहाँ पे दिखाया गया है, यह भी zinc plate के उपर ही किया गया है, ठीक है ना, तो यह pool of water दिखाया गया है, जिसकी boundless waves है, मतलब उसको कोई भी waves को उनक दिखाई गई है, ठीक है ना, तो force of turbulent water, मतलब जिसके पास इतनी ज़्यादा capacity है, कि वो सारे की सारी चीजों को अपने अंदर समा सकता है, ठीक है ना, तो उस चीज को जो है यहाँ पे दिखाया गया है, रेडी जी जी इतना भी काम करते थे, वो सारे का सारा abstract काम करते हैं, है ना, multiple meanings हो सकते हैं, इसके आप कुछ और meaning निकाल सकते हो, मैं कुछ और निकाल सकता हूँ, हो सकता है, रेडी जी ने कुछ और बनाया हो, है ना, तो बट जब you return to them, तो you discover new aspects, जब भी हम इसमें देखते हैं कुछ नए aspects हमें जो दिखने के लिए मिलते हैं, ठीक है ना, त उसके साथ बहुत अच्छी चीज़ें बना देते हैं, ठीक है ना, तो obvious सी बात है कि किसी artist में ही जो है वो चीज़ें होती है, तो नांदलाल boss जी को जो है वो अपना boss बानते हैं, ठीक है न, एक तरह का अपना guru मानते हैं, ठीक है न, तो आईए आपको बिलकुल ध्यान में रखना चाहिए, तो इस तरीके का जो प्रिंट है ये वल्लफूल जो है वो बनाया गया है, तो guys अगर हम आप चाहते हो कि भी हाँ हम इस चीज़ें पर वीडियो बनाएं, कि कोंसी graphics art कैसी होती है, कैसी नहीं होती है, lithograph क्या होता है, कैसे होता है, etching या acquainted कैसे होता है, तो आप मुझे अपने जो है, वो comment section में बता सकते हो, अगर आप वीडियो चाहते हो, तो हम जरूर बनाएंगे, आप तक जरूर पहुंचाएंगे, तो guys अभी जो आज का हमारा topic है, वो यहीं पर खातम होता है, ठीक है न, तो मिलते है next video में, जो के आपकी sculpture की video होगी, ठीक है तो उसमें हम जो हैं, वो बाकी की बाते करेंगे, अगर आपको यह video पसंद आई, तो please इसे like, share, जरूर करें, और हाँ, अगर आप नए हैं, तो channel को subscribe कर दीजिएगा, thank you very much guys, bye bye everyone.